तो आज मैं आप बच्चों से बात करूंगा कि फोट्रान में एन नैच्टुरल नंबर्स का सम कैसे फाइंड आट करते हैं और जैसे ही हमारे पस डाटा जनेरेट होता है वो कैसे सेब किया जाता है किसी फाइल में राइट तो लेट एस है वे लुक अट दैट मैंने छोटा स प्रोग्राम जी लिखा लेट में टॉक अबाट अबाट आट इस प्रोग्राम सम अंडर स्कूर एंड डॉट एप एंड नेच्टुल नंबर्स का सम कैसे फाइंड आट करते हैं तो मैं पहले तो इस लाइन को कमेंट कर रहा हूं यह कमेंट कर दिया मैंने और इसको मैं यहां पर आयम राइटिंग टेस्टार कॉमा स्टार रादर देन सिक्स कॉमा स्टार ठीक है दिन मैं आप लोगों से बात करूंगा कि इसका क्या मीनिंग है तो यह प्रोग्राम बीजिवल है आप लोगों को यह सूब के यह प्रोग्राम था इस फैंड उट दे सम फ एन नाचुर नंबस ठीक है इसको आप इग्नोर करो क्योंकि यहां पर मैंने कमेंट लिखा हुआ है ठीक है कमेंट का मतलब है यह लाइन it's not a part of the program ठीक है इसको हम ignore करेंगे तो सबसे पहले मैंने n numbers को read किया कि मैंने कहां तक sum find out करना है ठीक है और loop लगाया मैंने यहां पर do i equal to 1, 2, n और sum कर दिया find out sum is equal to sum plus i ठीक है sum is equal to sum plus i और sum क्या होगा initially तो कुछ भी नहीं होगा sum initially तो देखो कोई number add नहीं हमने किया तो sum को हमने क्या बोल दिया that sum is equal to 0 और sum को बोल दिया then sum plus i और i कहां से कहां तक vary कर रहा था 1, 2, n it is varying from 1 to n और then write i i कि जो मैंने i number resume किया वो और साथ में जो sum आ रहा वो write and then do को complete किया end do के साथ clear do is finished with end do then stop and end ये program लिखा आप मैंने ठीक है अब इसको compile करते है save किया मैंने इसको and then gfortran sum underscore end dot f dot slash a dot out तो read किया था end read किया था तो मालो 10 मेंने रीड किया तो ये मेरे पास आ गया ठीक है तो देखो 1 1 जब 1 था तो sum हमारे पास 1 आ रहा है जब 1 की value 2 है तो ये क्या हो जाएगा 1 plus 1 okay sum add नहीं हो रहा है let us it means अभी तो एक से लेकर 10 तक number ही write हुए nothing else तो कुछ गड़बड है rather than this अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ simply sum sum is equal to sum plus i करें तो ज़्यादा बेटा रहेगा otherwise नहीं हो रहा है ये देखो जड़ा दोबारा से compile किया gfootrun.slash a.org 10 लिया ये देखो ये आ गया 1 then 3 देखो 1 तो 1 हो गया 1 में जब 2 add किया तो 3 हो गया इस 3 में next number 3 add किया तो then it will be 6 जब इस 6 में ये 4 add किया then it is 10 जब इस 10 में ये 5 add किया it is 15 up to 55 तो एक से लेकर 10 तक numbers को जब हमने add किया तो ये numbers आ रहे थे and corresponding successive sum आ रहा है मेरे पास clear अब मैं एक काम और करता हूँ इसको ढंक से समझना आप रुच्चों ने इस comment को मैंने हटा दिया इस line का meaning समझो open unit equal to 6 ठीक है open unit equal to 6 और यहां पर मैंने 6 लिख दिया जो number यहां लिखा है वही same number मैंने यहां पर लिखा यह point clear हुआ is it clear yes sir okay so then file quotes के बीच में double quotes के बीच में मैंने data dot लिखा means क्या किया मैंने एक file open की और file का नाम रखा data dot that status क्या कर दिये मैंने new इसका meaning क्या हुआ कि जो right statement में मैंने 6 लिखा हुआ है वो क्या करेगा यहां पर जो भी मेरे पास चीज calculate होके आएगी वो इस file में write हो जाएगी data dot that में data dot that file में वो file write हो जाएगी ठीक है यह meaning है इसका अब देखो मैंने पहले compile करके रखा था मैं उसको हटा रहा हूँ ls किया यहां पर data dot that नाम की file है है यहां पर दिख रही है यह सर नहीं है देखो यहां पर data dot that नाम की file नहीं है देखो है कहीं पर नहीं है एक बार मैं फिर से file open करो यह देखो मैंने नई file create करने के लिए क्योंकि status new है that means I am creating a new file तो data dot that नाम की file बन जाएगी अभी है यहां पर है को फाइल यह देखो ls किया मैंने लिस्ट किया है यहां पर data dot that की file है की नहीं है और प्रोग्राम का नाम मैंने यह रखा अभी कोई data dot that file नहीं है मैंने प्रोग्राम को compile किया प्रोग्राम का नाम ठीक है clear यह देखो अभी भी कुछ नहीं की file बन गई clear बनी न अब इसको open कर रहा हूं मैं data dot dad को यह देखो पूरा result मेरे पास यहां पर लिखा हुआ गया clear तो अलग से किसी file में मेरे पास data जो मैंने चीजें calculate की वह मैंने write करवा ली तो यह meaning हुआ इसका इसी तरह से मालू मुझे और करना है कुछ तो दुबारा open किया मालो data की बजाए मैंने नई file बनानी है data 1 बोल दिया मैंने उसको let us imagine और मुझे एक से लेकर 10,000 तक numbers को find out करने तो मैंने दुबारा से program को compile किया यह देखो यह compile लगा मैं करने dot slash dot out अब आप मालो 10,000 add करवा दिया तो 10,000 जब मैंने लिखा 10,000 देन उसके लिए मुझे कौन सी file write करवाई data one dot that तो यह बन गी data one dot that file तो अब information screen पर डिस्प्ले होने के बज़े कहा गई स्क्रीन पर डिस्प्ले होने के बज़े कहा जा रही information उस file में write हो रही है ठीक है clear yes sir इसी में मैं थोड़ी सी और modification भी कर सकता हूं कैसे करेंगे वो मुझे सीखना है ठीक है तो द्वारा ओपन किया मैंने बोल दिया मैंने यह यहां पे two किया data two dot that और यहां पे sum और यहां पे एक और चीज calculate करवा दी sum sum नहीं square is equal to sum यह sum का square कर लिया मैंने find out और sum के square को मैंने s square बोल दिया क्या मैंने I call it as s square is equal to sum का square जो sum आ रहा था मैंने उसी का square find out कर लिया और मैंने यहां पे क्या write करवाया s square ठीक है यह point clear हुआ तबारा से मैंने write dot dot slash dot dot 10 ले रहा हूं मैं ताकि चीजें थोड़ा सा better हों दिख चाहें हमें screen पे एक पर फिर से चेक करते हैं क्या गडबड हुई है s square ओ सॉरी s s s square था यहां मैंने सिर्फ s लिखा था तो इस वज़े से वह चीज जीरो आ रही थी दबारा मैंने save किया कि दबारा से program को compile किया and then देखो 10 किया हो अब error आ गया data two dot dot file exist तो file exist है तो मुझे इसको remove करना पड़ेगा चीक है तो rm data two dot dot अब मैंने दबारा से compile किया 10 लिखा अब यह data कहां चला गया data two dot dot में यह देखो one का square one three का square nine six का square 36 10 का square 115 का 225 and so on तो यह numbers आये और यह उनका square आ गया इसी तरह मालों मुझे इनका square find out करना one two three four five six seven eight nine ten तो उसके लिए मैं क्या करूंगा देखो जरा फिर से गए यहां पर मैंने आई किया ठीक है और यहां पर मैंने क्या करवा दिया यहां पर मैंने बुला i square i square is equal to i star i तो मैंने यहां पर second column में i square लिख दिया यह आ जाएगा मेरे पास अब डाटा डू यह अल्रेडी थी यह मैंने डिलीट की मैंने दुबारा से प्रोग्राम को compile किया dot slash a dot out लिखा then let us see number 10 था यह आ गया ठीक है bi data 2.at देखो one का square two का square आ गया three का square आ गया और यह बाकी rest of the numbers थे वो infinity की और जा रहा था why it is happening इसको देखते हैं कि क्यों हुआ और वो बाकी सारे number ठीक आ रहे थे ठीक है गडबडवी न प्रोग्राम में कि कोशिश करना अगर हुआ तो ठीक है नहीं तो कोई नहीं इसके बारे में आपको बात में बताऊंगा क्यों आपको बताऊंगा क्यों था प Noel क्यों दो अ करारे में आपको भी लिर्युन स्बीस स्वेट अ आई च्छला रहेंगा इस और लिस्त काराई आई आई अ यह रिमू़ किया देन डॉट स्लेश यह डॉट आउट तैन अब नहीं आ रहा है यह वी आइड डाटा-टिव डॉट यह देखो तिक बन का स्क्वेर बन आ गया तूब का स्क्वेर 4 थ्री का स्क्वेर एंड एंड जू सक्शेसिव सम् था उनके स्क्वेर यहां पर आ रहे तो इस तरह से मेरे पास यह रिजर्ट आ रहा है तो मैंने आप बच्छों को क्या बताया आज आज आई टोल्ड यू की एन नेच्वर नंबर का साम कैसे फाइंड आट करते हैं उनका फिर जो मेरे पास डाटा आ रहा था उसको कैसे किसी एक्स्टा फाइल में लिखवाते हैं पहले तो हमने यह देखा कि स्क्रीन पर कैसे लिखवाया जाता है आफ्टर डाइट टोल्ड यू कि उसको कैसे आउट्पुट में लिखवाया जाता है क्लियर यह सर तो इसके अलब से अब काफी सारी नहीं चीज़ें कर सकते हों ठीक है